हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों आज के हम आज एक और नई वीडियो में आपके साथ। दोस्तों आज हम एक और आपके लिए dsssb के लिए पेपर लेकर आए हैं। ये dsssb का previous year paper नहीं है, ये 2024 में पेपर हुआ है वो पेपर है। और ये पेपर है आपका एसएससी जीडी का। एसएससी जीडी का ये पेपर हुआ है 30 मार्च 2024 को। तो आपको इससे ये आइडिया हो जाएगा कि सवाल आपके लिए किस तरह के पूछे जाएंगे, ठीक है। कंपनी यही टीसीएस कंपनी कराती है और यही टीसीएस आपका भी एग्जाम कराएगी। तो ये इधर उधर से सवाल नहीं देती है, जो previous year paper होते हैं वही देती है। जैसे 2024 के मैं इसमें करा रहा हूँ, ठीक है, और 2023 के मैं चैप्टर वाइज प्रैक्टिस कराऊंगा, 2023 के, 22 के, 21 के और 20 के। ये 4-5 साल के लगातार पेपर आप लोग कर लोगे, आपका पेपर वहीं से फंसेगा, बाहर से कुछ नहीं आने वाला भाई, ठीक है। तो अब देखते हैं, हमने इसका part-1 डाल रखा था, part-2 अब डाल, अब बनाएंगे इसको, ठीक है। तो हमने आपको उस दिन कराए थे मैथ के, मैथ के कितने सवाल कराए थे आपको, शायद मैंने 10 तक सवाल करा दिए थे, ठीक है। अब 10 के बाद बढ़ेंगे, तो अब देखते हैं दसवां ग्यारहवां सवाल करते हैं। 10 तक तो कर लिए, ग्यारहवां सवाल आप लोग देख सकते हैं ये स्क्रीन पे आ चुका है, ठीक है। अब ग्यारहवां सवाल को आप लोग कर सकते हैं, टाइम एंड वर्क का सवाल है, ठीक है। ये है आपका अमर, समर और उमेश, अमर, समर और उमेश, अमर और समर प्लस उमेश, ये कितना, कितने दिनों में, 15 दिनों में पूरा पढ़ सकते हैं। मतलब एक किताब को कितने दिनों में पढ़ रहे हैं, 15 दिन में, ठीक है। तो यहाँ पे 15 और, और कौन कौन है, और आगे देखते हैं, अमर और समर मिलकर, अमर और समर मिलकर, अमर, अमर प्लस समर मिलकर, अमर प्लस समर मिलकर कितने दिन में, 30 दिन में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अब इनका टोटल जो पढ़ रहे हैं उसका टोटल वर्क निकालेंगे पहले तो, ठीक है। तो टोटल वर्क कैसे निकालते हैं, टोटल वर्क निकालते हैं 15 और 30 का लासा लेंगे तो टोटल वर्क निकल आएगा। तो 15 और 30 का लासा कितना हो जाएगा, यहाँ पे 30 हो जाएगा, ठीक है। अब अमर, समर और उमेश की कार्य क्षमता निकालेंगे एक दिन की, ठीक है। जैसे यहाँ 15 दिन है तो एक दिन की कार्य क्षमता कितनी निकल आएगी, तो 15 से 30 में डिवाइड कर देंगे, कितनी बार जाएगा, 2 बार। इसी तरह से 30 को 30 में डिवाइड कर देंगे, अमर और समर की एक दिन की क्षमता निकल आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, अमर और समर की एक दिन की कितनी है, 1 है, और अमर, समर और उमेश की कितनी है, 2 है। तो यहाँ से हम एक की निकाल सकते हैं, किसकी, उमेश की कार्य क्षमता निकाल सकते हैं। वो कैसे निकाल सकते हैं, इन तीनों की, अमर, समर, उमेश की कितनी है, 2, और अमर समर की यहाँ पे कितनी है, 1। तो अमर समर की हम इस जगह पे रख देंगे, ठीक है। तो इस जगह पे रख देंगे तो 1 प्लस उमेश बराबर कितना हो जाएगा, 2। तो 2 में से 1 घटा देंगे, उमेश की कार्य क्षमता निकल आएगी, ठीक है। तो उमेश बराबर कितना हो जाएगा, 2 में से 1 घटा देंगे, कितना बचेगा, 1।
एक क्षमता आ गई किसकी, उमेश की, ठीक है। अब उमेश किस, इसे कितने दिन में पढ़ सकता है, ठीक है। तो टोटल कितना था, तीस बट्टे उमेश की कितनी क्षमता एक दिन की, एक, तो एक से डिवाइड कर देंगे इसको तो कितना आ जाएगा, तीस। ये हो गया आपका ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बच्चों, सात संख्याओं के एक समुच्चय का औसत कितना है, अठारह। यदि एक संख्या को हटा दी जाए, यदि एक संख्या हटा दी जाए तो शेष संख्याओं का औसत पंद्रह रह जाता है। हटाई गई संख्या का मान क्या होगा? मतलब यहाँ पे सात संख्याओं का औसत दे रखा है कितना, सात का औसत दे रखा है अठारह, तो इन सात संख्याओं का योग कितना होगा, तो वो अठारह में गुणा कर लेंगे सात का, अठारह में गुणा करेंगे तो अठारह सत्ते कितना होता है, एक सौ छब्बीस होता है, ठीक है। इसी तरह से हम एक संख्या अठा दी, एक संख्या अठा दी है तो कितनी संख्या बची, छः संख्या। अब छः संख्याओं का औसत कितना है, यहाँ पे पंद्रह रह जाता है, कितना रह जाता है, पंद्रह रह जाता है। तो पंद्रह का गुणा कर लेंगे अब छः में तो कितना हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा, ठीक है। अब एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस में से क्या करना है आपको, नब्बे घटाना है। एक सौ छब्बीस में से नब्बे घटाएंगे तो कितना बचेगा, यहाँ पे छत्तीस बचेगा। कितना बचेगा, छत्तीस बचेगा, ठीक है। और छत्तीस ये क्या होगी, ये होगी आपकी वो संख्या, घटा हटाई गई संख्या है, ये कौन सी वाली हटाई गई संख्या है छत्तीस। तो ये आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन चार, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न कौन सा है, तेरहवां। तो अब देखते हैं इसको। एक, एक केजी चीनी की कीमत में चौंतीस प्रतिशत की वृद्धि हुई और यह वृद्धि इक्यावन रुपये की है। प्रति किलोग्राम चीनी की नई कीमत क्या है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं चौंतीस प्रतिशत, चौंतीस प्रतिशत बराबर कितना है यहाँ पे, चौंतीस प्रतिशत बराबर है कितना, इक्यावन, ठीक है। अब यहाँ पे सौ परसेंट चीनी का मूल्य, यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, सौ परसेंट चीनी का मूल्य, यहाँ लिख सकते हैं सौ परसेंट चीनी का मूल्य बराबर कितना हो जाएगा, सौ परसेंट चीनी का मूल्य कितना हो जाएगा, यहाँ से एक परसेंट निकालेंगे भाई, चौंतीस नीचे पहुँचेगा कि नहीं पहुँचेगा, तो इक्यावन बट्टा चौंतीस हो जाएगा। और निकालना किसका है, सौ का, तो सौ का गुणा कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से इसको काट लेते हैं, इसको काटेंगे तो कितना आएगा वो आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ से सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह दूनी चौंतीस और दो से सौ काट देंगे पचास बार, पचास का तीन में गुणा कर देंगे कितना आ जाएगा, एक सौ पचास आ जाएगा, ठीक है। अब एक सौ पचास तो ये आ गया। अब चीनी का नया मूल्य कितना हो जाएगा, ठीक है। अरे चौंतीस तो वो है, सौ ये है, एक सौ चौंतीस परसेंट तो ये हो गया, ठीक है। कितना हो गया, एक सौ चौंतीस परसेंट। तो ये कितना बनेगा, इक्यावन ये था, एक सौ पचास ये है, तो इक्यावन में एक सौ पचास जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा, दो सौ एक हो जाएगा। और दो सौ एक इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ऑप्शन दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न कौन सा है वो आप लोग देख सकते हैं। अगला प्रश्न है आपका, बहत्तर सौ रुपये को पी क्यू आर के बीच इस प्रकार बांटा जाता है कि पी के हिस्से का छः गुना क्यू के हिस्से के दो गुने के बराबर है, जो आर के हिस्से के तीन गुने के बराबर है। क्यू का मान कितना है ये बताना है। बहुत सिंपल सवाल है रेशियो का, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप लोग पी गुणा छः, क्योंकि पी के हिस्से का छः गुना, का का मतलब गुणा लगा हुआ है, ठीक है। बराबर की कंडीशन है, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग बराबर है यहाँ, ठीक है। पी के हिस्से का छः गुना क्यू के हिस्से के दो गुने के बराबर है, क्यू के हिस्से के दो गुने के बराबर है, क्यू गुणा दो बराबर, और यहाँ पे क्या आर के हिस्से के तीन गुने के बराबर है, आर के हिस्से के तीन गुने के बराबर है। अब हम इस तरह की कंडीशन में क्या करेंगे कि छः यहाँ पे है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे तीन है, तो इन सब का क्या कर लेंगे, लासा लेंगे। छः और दो तीन का लासा कितना होगा, इनका लासा होगा छः। तो छः को हम छः से काटेंगे, पी अनुपात क्यू अनुपात आर, छः को हम छः से काटेंगे कितनी बार कटेगा, एक बार। इसी तरह हम लासा कितना हमारा छः है, ठीक है, ये लासा है। अब क्यू के पास में कितना दो है, दो से छः को काटेंगे कितनी बार कटेगा, तीन बार, ठीक है। इसी तरह आर के पास कितना तीन, तीन से काटेंगे छः को दो बार कटेगा। तो ये हमारा क्या निकल आया, ये हमारा इनका रेशियो निकल आया पी क्यू आर का। अब यहाँ पे टोटल का मान दे रखा है, कितना दे रखा है, बहत्तर सौ। टोटल हमारे अकॉर्डिंग कितना हो रहा है, तो यहाँ पे दो और तीन पाँच, पाँच और एक छः, छः की वैल्यू कितनी दे रखी है, बहत्तर सौ। एक रेशियो का मान कितना निकल आएगा, छः से बहत्तर कितनी बार कट जाएंगे, बारह, और दो जीरो लगा देंगे तो बारह सौ। तो एक रेशियो का मान कितना है यहाँ पे, बारह सौ। अब गुणा कितने का करना है हमको, जो पूछा क्यू का हिस्सा, तो क्यू का कितना रेशियो था तीन, तो बारह तिया छत्तीस, तो ये छत्तीस सौ राइट आंसर हो जाएगा बच्चों। छत्तीस सौ ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, जब किसी संख्या में क्रमिक रूप से पंद्रह प्रतिशत कौमा अस्सी प्रतिशत और चवालीस प्रतिशत की कमी की जाए तो वह उन्नीस हज़ार नौ सौ बानवे हो जाती है, वह संख्या क्या है? तो ये सवाल निकालना है आपको, ठीक है। थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, कुछ नहीं है इसमें भी, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कितने रुपए की, वह उन्नीस हज़ार नौ सौ बानवे रुपये, उन्नीस हज़ार नौ सौ बानवे रुपये, ठीक है, गुणा। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पंद्रह परसेंट और अस्सी परसेंट और चवालीस परसेंट की क्या हो रही है, कमी हो रही है, ठीक है। तो पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू आपको मालूम होना चाहिए, तो पंद्रह बट्टे सौ करेंगे यहाँ से, तो पाँच पंद्रह बीस पाँच सौ। अब ये कमी हो रही है तो बीस में से तीन जाएंगे, कितने बचेंगे, सत्रह, सत्रह बट्टे कितना हो जाएगा, बीस, ठीक है, सत्रह बट्टे कितना हो जाएगा, बीस। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये क्या हो रहा है, ये हो रहा है आपका, वह इतनी हो जाती है कमी होने के बाद, ठीक है। तो हम इसको क्या करेंगे, उल्टा कर देंगे, तो बीस बट्टे सत्रह हो जाएगा ये, ठीक है। इसी तरह अस्सी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो अस्सी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू हो जाएगी बच्चों कितनी हो जाएगी, चार बट्टे, ये हो जाएगी आपकी चार बट्टे पाँच, कितनी हो जाएगी, चार बट्टे पाँच हो जाएगी, ठीक है, चार बट्टे पाँच। तो पाँच में से चार जाएंगे कितना बचेगा, एक, तो एक बट्टे पाँच आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसको लिखेंगे पाँच बट्टा एक, ठीक है। इसी तरह चवालीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएगी, चवालीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू हो जाएगी आपकी ग्यारह बट्टा बाईस, अब सॉरी ग्यारह बट्टा पच्चीस। अब पच्चीस में से ग्यारह घटा देंगे कितना बचेगा, चौदह। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका कितना, यहाँ पे आ जाएगा आपका पच्चीस बट्टा चौदह, पच्चीस बट्टा चौदह, ठीक है। अब इसको क्या करना है, अब इसको सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। अब इसको हम कैलकुलेशन कर लेते हैं, ठीक है। तो पहले हम चौदह से इसको काट लेते हैं, चौदह से, ठीक है। अब चौदह से इसको काटेंगे तो चौदह एकन चौदह, ठीक है भाई, चौदह एकन चौदह, कितने बचे यहाँ पे, पाँच बचे, यहाँ पे हो गए आपके उनसठ। चौदह एकन चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह तीन बयालीस, चौदह चौका छप्पन, चार बार कट जाएगा, ठीक है, चौदह चौका छप्पन। कितने बचे अब उनतालीस, चौदह तिया बयालीस, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह दूनी अट्ठाईस, ठीक है। अब यहाँ पे कितना बचा आपका, शेष बचा अट्ठाईस हो गया, ठीक है, ग्यारह बचा। अब यहाँ पे हो गया एक सौ बारह। अब एक सौ बारह कितने से कटेंगे भाई, चौदह अट्ठे एक सौ बारह, तो यहाँ पे बच गया अब आपका चौदह सौ अट्ठाईस। अब चौदह सौ अट्ठाईस बार ये कट चुका है। अब चौदह सौ अट्ठाईस सत्रह से काट लेते हैं, ठीक है, तो सत्रह से काट लेते हैं, सत्रह से काट लेते हैं तो सत्रह अट्ठे कितना होता है, सत्रह अट्ठे होता है एक सौ छत्तीस, तो ये आठ बार चला जाएगा, ठीक है, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस। अब कितना बचा, चार इधर बचा, दो इधर बचा, छः, ठीक है, सत्रह चौका अड़सठ, चौरासी बार कट गया भाई, ठीक है। अब चौरासी यहाँ पे है और बीस पाँच सौ, मतलब ये यहाँ पे हो गया आपका चौरासी सौ, बीस पाँच सौ मैंने इसमें गुणा कर दिया तो ये दो जीरो ये आ चुके हैं, ठीक है। अब पच्चीस का गुणा और हमको करना है इसमें, सो ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। जीरो जीरो पच्चीस चौका सौ, जीरो हासिल दस, पच्चीस अट्ठे दो सौ, दो सौ में दस जोड़ देंगे कितने हो जाएंगे, दो सौ दस। तो ये हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है बच्चों। तो अब देखते हैं अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल देखते हैं कौन सा है। अब सोलहवां सवाल है, ठीक है। अब इसमें क्या करना है बच्चों वो देख सकते हैं आप लोग, बहुत सिंपल सवाल है, एवरेज का है, ठीक है। अड़तीस कलम का औसत कितना है, पच्चीस रुपये है। इसको हम एक और तरीके से कर देते हैं, जैसे उससे भी हो जाता अभी योग निकाल के, ठीक है। अड़तीस कलम का औसत कितना है, पच्चीस है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, आठ नए कलम इसमें शामिल कर दिए जाएं। भाई अड़तीस में आठ जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा, छियालीस हो जाएगा। अब छियालीस नए शामिल कर दें तो एवरेज भी कुछ कम बढ़ होगा भाई। अब एवरेज कम बढ़ हो रहा है तो कितना बढ़ रहा है, एवरेज में चार की वृद्धि हो रही है, तो पच्चीस है, पच्चीस में चार की वृद्धि होगी, कितना हो जाएगा, उनतीस हो जाएगा। अब हमको क्या करना है, अब हमको क्या करना है, अब करना है इसमें डिफरेंस कितने का है, इसमें डिफरेंस चार का है भाई। इसमें कितने का डिफरेंस है, इसमें डिफरेंस प्लस आठ का है, यहाँ पे भी प्लस का था, ठीक है। तो आठ का गुणा कर देंगे इधर और छियालीस से गुणा कर देंगे इधर, और दोनों को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, क्योंकि यहाँ पे वृद्धि हुई है, ठीक है। अब आठ का पच्चीस में करेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस अट्ठे दो सौ, ठीक है, प्लस, और यहाँ पे छियालीस गुणा चार में करेंगे तो छः चौका चौबीस की चार हासिल दो, चार चौक सोलह, सोलह सत्रह और एक अठारह, ठीक है, ये हो जाएगा एक सौ चौरासी। अब एक सौ चौरासी को हम दो सौ में जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा आपका तीन सौ चौरासी, और तीन सौ चौरासी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ऑप्शन दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बच्चों, ये आ चुका सत्रहवां प्रश्न, ठीक है। आप लोग कमेंट में बताएं अगर एसएससी जीडी वाले जो दो हज़ार चौबीस में सवाल आए हैं, कोई सा भी पेपर हो भाई, एसएससी जीडी का हो या फिर दिल्ली पुलिस का हो या फिर यूपी पुलिस का हो, जो भी दो हज़ार चौबीस में एग्जाम हुए हैं आप लोग उनको देख लीजिए, ठीक है। और जो दो हज़ार बाईस से इक्कीस और बीस और तेईस के जो भी सवाल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हैं वो मैं आपको चैप्टर वाइज कराऊंगा, ठीक है भाई। तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक। तो जो dsssb के previous year paper हैं वो भी इन्हीं क्वेश्चन से संबंधित हैं भाई, थोड़ी सी लैंग्वेज उन घुमाए रखी है बस, और कुछ नहीं है, ठीक है। मैंने भी कराए हैं dsssb का प्रीवियस पेपर एक करा रखा है, ठीक है, दो पार्ट में, आप लोग उसको देख सकते हैं। तो अब देखते हैं और भी dsssb के पेपर हैं, अभी कराएंगे, ठीक है, उनकी पीडीएफ नहीं मिल पा रही है। अब देख सकते हैं सत्रहवां प्रश्न बच्चों, ये आ चुका है सत्रहवां प्रश्न, ठीक है। सत्रहवां प्रश्न कैसे करेंगे वो देखते हैं। यहाँ पे है किसी धनराशि, किसी धनराशि पर तीस परसेंट वार्षिक की दर से दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर कितना, चौवन सौ रुपये है। तो वह धनराशि ज्ञात करनी है बच्चों, क्या करनी है, वह धनराशि हमको निकालनी है। तो हम बात करते हैं भाई दो वर्ष की साधारण ब्याज मतलब एस आई और क्या सी आई। अब दो वर्ष की साधारण ब्याज कितनी परसेंट पे, तीस पे, तो हम कितनी हो जाएगी वो तीस और तीस कितनी हो जाएगी, साठ हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, तीस और तीस साठ हो जाएगी, ठीक है। और चक्रवृद्धि ब्याज कितनी हो जाएगी, चक्रवृद्धि ब्याज हो जाएगी आपकी तीस और तीस साठ प्लस तीस गुणा तीस बट्टा सौ, ठीक है। जीरो से जीरो काट लीजिए दोनों, तीस और तीस साठ, साठ तीन तरह का नौ, तो ये कितनी होगी आपकी सिक्सटी नाइन हो चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पे कितनी है? सिक्सटी, और यहाँ पे कितनी है? Sixty nine. साधारण ब्याज और जे चक्रवृद्धि ब्याज, इन दोनों में कितने का अंतर है? नौ का। और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितने का था? चौवन सौ का, ठीक है। इतना सिंपल सवाल है भाई। नौ छिक चौवन, एक रेशियो का मान कितना आ गया? छः सौ। एक रेशियो का मान कितना आ गया? छः सौ। वह धनराशि कितनी होगी? वही सौ का गुणा कर देंगे, धनराशि निकल आएगी, कितनी हो जाएगी? साठ हज़ार हो जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका राइट आंसर है, ठीक है। ये यहाँ पे साठ हज़ार है, ठीक है, आपको दिखाई नहीं दे रहे होंगे, लो एक जीरो मैंने यहाँ पे लगा दिया भाई, ठीक है। तो ये हो गया आपका ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का राइट आंसर, साठ हज़ार आंसर है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं अगला प्रश्न, अठारहवां प्रश्न। अठारहवां प्रश्न क्या रख, क्या रखा है वो देख सकते हैं। यदि एक घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल 600 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो घन का आयतन कितना होगा? भाई घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? सिक्स ए स्क्वायर। क्या होता है? Six A square. इसका मान दे रखा है, इसका मान कितना दे रखा है? इसका मान दे रखा है 600 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। 6 से 6 को काटेंगे कितनी बार कटेगा? 100 बार। 100 का वर्गमूल निकालेंगे क्योंकि यहाँ पे ए स्क्वायर है, ए का मान निकालेंगे तो रूट में आ जाएगा ये 100, और रूट से 100 को बाहर निकालेंगे तो ए का मान कितना निकलेगा भाई? 10 निकलेगा। कितना निकलेगा? 10 निकलेगा। तो घन का आयतन कितना होगा भाई? घन का आयतन का फॉर्मूला होता है, घन का आयतन होता है तुम्हारा ए क्यू या फिर भुजा का क्यू। अब भुजा यहाँ पे हमने ए मानी है तो ए का क्यू रखी है, ठीक है। तो वी बराबर हो जाएगा आपका ए का क्यू, ए का मान कितना है? 10 है, तो 10 का क्यू कितना हो जाएगा भाई? 10 गुणा 10 गुणा 10, तो 10 का क्यू हो जाएगा आपका 1000। ये हो जाएगा आपका राइट आंसर, ऑप्शन नंबर 3 इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और देखते हैं अगला प्रश्न। ये बोर्ड मास का प्रश्न है, ठीक है, देख सकते हैं आप लोग, ये भी कोई ज़्यादा टफ नहीं है, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है इक्यासी ऑफ, ऑफ का मतलब B O D, B O D M A S, और वेनकुलम और होता है बार, बार यहाँ पे है नहीं है तो इसको सॉल्यूशन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। ब्रैकेट का मतलब पहले बी है, इसका मतलब ब्रैकेट सॉल्यूशन करेंगे। ऑफ का मतलब ऑफ लगा हो या का लगा हो वो, डी का मतलब डिवीजन, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, फिर सबस्ट्रैक्शन, ठीक है। इसी तरह से हम इसको सॉल्यूशन करते चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे इक्यासी ऑफ का क्या लगा देंगे, गुणा लगा देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे इस कोष्टक को सॉल्यूशन करते हैं। पहले चवालीस में से बच्चों ग्यारह घटा दीजिए, चवालीस में से आप लोग ग्यारह घटाएंगे कितना बचेगा, यहाँ पे आपका बच जाएगा, कितना बचेगा, चवालीस में से ग्यारह घटाएंगे तैंतीस और तैंतीस और दो प्लस के यहाँ पे तो कितना हो जाएगा पैंतीस, ठीक है भाई। डिवाइड का लगा हुआ है चिन्ह। अब यहाँ पे देखो चवाल, इसको सोल्यूशन करते हैं इसको, ठीक है। तो चवालीस है, यहाँ पे बाईस का भाग लगाना है, तो बाईस दूनी चवालीस, तो यहाँ पे दो आ जाएगा और प्लस पाँच ये हैं तो दो और जुड़ जाएंगे इसमें, ठीक है। अब यहाँ पे कितना है इक्यासी गुणा पैंतीस, भाग, ये कोष्टक में बच्चों, ठीक है, पाँच और दो कितना हो जाएगा? सात, सात कहाँ पे आ जाएंगे? नीचे आ जाएंगे, पैंतीस बट्टे सात, सात से इसको काटें, सात पाँच पैंतीस, पाँच का इसमें गुणा कर देंगे तो पाँच एकन पाँच और पाँच अट्ठे चालीस, चार सौ पाँच इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा बच्चों? राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये एक सिंपल सवाल था, ठीक है, और इसी तरह के सवाल पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है, आप लोग ज़्यादा दिक्कत न लें। अब देखते हैं अगला प्रश्न और आज का लास्ट प्रश्न। एक दुकानदार अपने सामान पर बीस परसेंट अधिक मूल्य अंकित करने के बाद उसे बारह परसेंट लाभ पर बेचता है, छूट प्रतिशत कितना है? मैंने इस तरह का सवाल आपका dsssb exam में भी कराया है, ठीक है, आप लोग देखना उस वीडियो को, ठीक है, पार्ट दो पार्ट एक करके डली है, वो देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो बीस परसेंट अधिक पर अंकित करता, अंकित का मतलब होता है अंकित मूल्य को बोलते हैं मार्केटिंग प्राइस, तो मैं ऐसे लिख देता हूँ मार्केटिंग प्राइस, ठीक है, और एक कॉस्ट प्राइस इसको बोलते हैं क्रय मूल्य, ये होता है एसपी सेलिंग प्राइस मतलब विक्रय मूल्य, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, ये बोल रहे हैं क्या कि एक सौ बीस अधिक पर अंकित करता, मतलब अंकित मूल्य कितना है? एक सौ बीस है, तो खरीदा कितने में होगा? सौ, हमने सौ कॉस्ट प्राइस मान लिया, तो सौ क्या कर रहा है ये एक सौ बीस पे अंकित कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है कि बीस परसेंट अधिक पर, बीस परसेंट अधिक मूल्य अंकित करने के बाद बारह परसेंट का लाभ होता है। लाभ किस पर होता है भाई? लाभ होता है कॉस्ट प्राइस पर, तो लाभ इस पर होगा तो सौ पे लाभ एक सौ सौ पे बारह परसेंट का लाभ होगा तो कितना हो जाएगा? एक सौ बारह हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा? एक सौ बारह। अब हमको छूट निकालना है, छूट कैसे निकालते हैं? छूट निकालते हैं बच्चों मार्केटिंग प्राइस और सेलिंग प्राइस पे। किस पे निकालते हैं छूट? मार्केटिंग प्राइस और सेलिंग प्राइस पे। तो इनमें दोनों में डिफरेंस कितने का है, इनमें दोनों में डिफरेंस कितने का बच्चों देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पे कितना है, यहाँ पे है आपका कितना एक सौ बारह, यहाँ पे एक सौ बीस, आठ का डिफरेंस है। अब नीचे कौन सी संख्या आएगी? नीचे आएगी आपकी मार्केटिंग प्राइस एक सौ बीस, गुणा कर देंगे परसेंटेज के लिए सौ का, एक जीरो से जीरो काट देंगे, यहाँ पे कितने हो जाएंगे अस्सी, तो यहाँ पे आठ को काट ली, चार दूनी आठ और चार तिया बारह, ये बच्चा आपका कितना बीस बट्टे तीन, बीस दो ये दस ये, ठीक है, तो दो धाम बीस, ठीक है, और ये बट्टे तीन। अब बीस बट्टा तीन कितना होता है बच्चों? ये होता है तिचिंक अठारह पॉइंट लगाओ छः छः, ठीक है, परसेंटेज। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर बीस का right answer six point six six, option number दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। तो बच्चों आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं, हम आपके लिए जो एसएससी जीडी की अभी दो हज़ार चौबीस में जितने भी पेपर हुए हैं उसकी सबकी आंसर की है, ठीक है। तो आप लोग बताइए अब कल से उसको कराएं या नहीं कराएं, नहीं तो फिर चैप्टर वाइज आपको क्वेश्चन कराए जाएंगे अब, ठीक है। अब चैप्टर वाइज आपको एक ही एक वीडियो में मतलब मैराथन बनाएंगे, दो घंटे की या डेढ़ घंटे की या तीन घंटे की जो भी होगी, एक चैप्टर पूरा खत्म होगा, ठीक है। इस तरह से आपके जो भी 20 चैप्टर होंगे जिस सिलेबस के अकॉर्डिंग ही बताएंगे आपको, 10 चैप्टर 20 चैप्टर जो भी चैप्टर हैं वो उतने दिन में ख़त्म हो जाएंगे, पेपर से पहले ख़त्म हो जाएंगे। फिर उसके बाद फिर रिवीजन कराएंगे, फिर प्रैक्टिस सेट कराएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपका एग्जाम अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।